Hello hello and welcome everyone, welcome to the channel. तो क्या हाल है जी, मौज मस्ती कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, है कि नहीं जी? मौज मस्ती होते रहनी चाहिए। वेरी वेरी वेलकम है आपका इस चैनल पे, जहां पे हम हर सब्जेक्ट को बड़े मौज मस्ती चिल के साथ पढ़ते हैं, एकदम बड़े भाई स्टाइल में, है ना। तो वेलकम टू AcadHub. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपनी नई सीरीज Class 8 की इंग्लिश, एकदम ब्रांड न्यू सीरीज के साथ हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो इस बार हम क्या करेंगे, आपके लिए मैंने बनाई है भैया स्पेशल पीडीएफ्स, बहुत ही स्पेशल महा इजी बेस्ट पीडीएफ्स हैं आपको अक्रॉस द यूट्यूब, मैं प्रॉमिस कर सकता हूँ ये चीज़, ठीक है। इतने इजी तरीके से मैंने आपके लिए पीडीएफ बना दी है, 3 पेज की समरी और उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट Question Answers. तो बस अगर आप ये वीडियो देख लेते हो तो बस आप तैयार हो, कल जाके, कल जाके पेपर दे आओ, अभी जाके पेपर दे आओ, इतने आप रेडी हो जाते हो, ठीक है। तो बिना किसी देरी के चलो आप स्टार्ट कर देते हैं ये वीडियो। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम समरी पढ़ेंगे और Question Answers पढ़ेंगे। The Best Christmas Present in the World, ये क्या है, एक स्टोरी है, Class 8 का फर्स्ट चैप्टर है। ओके जी, चलो अब इसकी समरी पढ़ेंगे। पूरा टाइम नहीं है हमारे पास कि हम पूरी मतलब जो स्टोरी है उसको समझें। आप समरी पढ़ोगे आपको पूरी स्टोरी का आइडिया मैं दूंगा। चलो शुरू करते हैं। The story, The Best Christmas Present in the World, begins with the author making a decision about buying an old roll top desk which is in a bad condition. अब होता क्या है, एक ऑथर था, मतलब जो इस कहानी का ऑथर है, उसको क्या चाहिए था, उसको हमेशा से एक डेस्क चाहिए थी। डेस्क, रोल टॉप डेस्क, यानी कि यहाँ पे आप देखो कैसे, जिसमें ऐसे करके ड्रॉर खुल जाती हैं, इस तरीके वाली जो डेस्क होती है ना वो। तो उसको कहाँ पे एक दुकान में ऐसी ही टूटी फूटी डेस्क मिली। He had longed for one since long and he also and he was also confident that he could restore it. अब वो बहुत समय से एक ऐसी ही डेस्क चाहता था और वो इस बात से बहुत कॉन्फिडेंट था कि मैं इसको ठीक भी कर लूँगा, भले ही थोड़ी टूटी फूटी है बट मैं ठीक कर लूँगा, इट्स ओके। तो उसने क्या करा, उसने उसको खरीद लिया। तो वो डेस्क को वो अपने घर ले आया and he starts working on it, और उसके बाद उसने उस पर काम करना शुरू किया। अब on the eve of Christmas, यानी कि क्रिसमस से एक दिन पहले की जो शाम होती है ना, उसे कहते हैं क्रिसमस ईव। यार स्मार्ट बच्चों तुम्हें पता होगा, ठीक है। तो क्रिसमस ईव को क्या हुआ, उसको एक सीक्रेट ड्रॉर मिली that carried a letter addressed to some woman named Connie. तो उसमें क्या हुआ, उसको एक सीक्रेट डेस्क मिल गई और उस ड्रॉर को जब उसने खोला तो उसको क्या मिला, एक लेटर मिला। एक लेटर जो कि एक लेडी के नाम पे था जिसका नाम था कॉनी, और ये लेटर किसने लिखा था, उसके हस्बैंड जिम ने। तो अब यहाँ से एक नई स्टोरी शुरू होती है, एक जिम और कॉनी की, ठीक है। It said that it was his last letter and was dated December 26, 1914। उस लेटर में क्या लिखा था कि वो लास्ट लेटर है और वो 26 दिसंबर यानी कि क्रिसमस का ही है ना, 1914, यानी कि इतने साल जब वर्ल्ड वॉर 1 हो रही थी 1914 में, तब का लेटर है। It was written at the time of war between Germany and Britain. जब जर्मनी और ब्रिटेन के बीच में वॉर हो रही थी तब ये लिखा गया था लेटर। इट एनलिस्टेड, थोड़ा जूम कर दूं क्या, आपको शायद देखने में दिक्कत हो रही हो।
हाँ जी, it enlisted the series of events that followed on the day of Christmas that year 1914। उसमें सब कुछ लिखा हुआ था कि क्रिसमस से पहले उस पूरे साल में क्या-क्या हुआ था। A wonderful thing that happened in the words of Jim. और एक्चुअली इस लेटर का नाम क्या था? A wonderful thing that happened. क्या इस पूरे साल में एक बड़ी सुंदर चीज़ जो हुई। He wrote about how the two armies came together to celebrate the spirit of Christmas despite belonging to enemy nations. तो उसने क्या बताया उस लेटर में, एक बड़ी सुंदर चीज़। वो सुंदर चीज़ ये थी कि दो देशों के बीच में लड़ाई हो रही थी, एक तरफ जर्मनी था, वहीं एक तरफ ब्रिटेन था। अब वैसे तो इनके सोल्जर्स आपस में जानी दुश्मन थे, बट क्रिसमस मनाने के लिए साल में पहली बार ये दोनों ही तरफ से सोल्जर साथ आए, उन्होंने साथ में क्रिसमस को सेलिब्रेट करा। कितनी ब्यूटीफुल बात है ना। They forgot about their differences for a while and realise that they had much in common. वो कुछ देर के लिए अपने सारे भेदभाव, अपनी जो डिफरेंसेस थे सब भूल गए और उन्होंने क्या देखा कि हम लोगों के बीच में कितना कुछ कॉमन है, ये भी इंसान है, हम भी इंसान है, है ना। दे शेयर्ड क्या, स्नैप्स, सॉसेजेस एंड रम। उन्होंने खाने पीने की चीज़ें, रम बाय रम, ये सारी चीज़ें उन्होंने शेयर करी। The two officers Jim and Hans Wolf develop a good bond over a chit chat. तो उसने बताया कि जो ऑफिसर जिम और सामने वाली कंट्री का एक ऑफिसर था हैंस वुल्फ नाम का, उनसे उनकी अच्छी दोस्ती बढ़ गई एक छोटी सी ही चिट चैट में। They both were the view that the country should negotiate peacefully and resolve conflicts by playing football or cricket. उन्होंने क्या, उन दोनों के क्या व्यूज थे कि भाई दोनों देशों को ना ऐसे मार धाड़ की जगह ना आराम से चीज़ों को सॉल्व करना चाहिए। कैसे? कोई फुटबॉल मैच कराओ या फिर कोई क्रिकेट मैच करा दो यार, ऐसे करके सॉल्व करनी चाहिए चीज़ें। The soldiers played football that day, and when all their supply of food and drinks was finished, they knew it was time to return back to their own trenches. और उन्होंने उस दिन खूब फुटबॉल खेला और जब ये सारा खाना पीना सब खत्म हो गया, वो समझ चुके थे कि अब टाइम वापस आ चुका है अपने अपने ट्रेंचेस, यानी कि जिसमें वो छुपे रहते हैं ना, उसमें जाने का। अब देखो, अब आगे देखते हैं। That night they exchanged Christmas carols. Christmas carols क्या होते हैं? क्रिसमस वाले दिन जो गाने गाए जाते हैं ना, उन्हें कहते हैं क्रिसमस कैरल्स। तो उस दिन, उस रात एक्चुअली उन सारे सोल्जर्स ने मिलके खूब सारे गाने भी गाए। As Jim tells Connie about the day in his letter, he assures Connie of reunion. तो इसका मतलब क्या, जो जिम उसका हस्बैंड था कॉनी का, उसने जैसे जैसे इस लेटर में ये बताया कि उस दिन क्या-क्या हुआ, उसके साथ उसने ये भी लिखा था कि मैं ज़रूर बहुत जल्दी आ रहा हूँ, यानी कि मैं रीयूनियन, तुमसे मिलने बहुत जल्दी आ रहा हूँ अगले क्रिसमस पक्का। The author who read this letter, अब जिस ऑथर को ये टेबल के अंदर ये लेटर मिल गया था, जैसे ही उसने पढ़ा उसने सोचा कि ये लेटर तो कॉनी जो भी लेडी है उसके पास पहुंचना ही चाहिए, ये क्यों नहीं पहुंच पाया उस तक। उसने क्या करा, उसने वो एड्रेस ढूंढा जो उस मेंशन एनवेलप पे मेंशन था, और उसने देखा कि ये जो घर है ना, ये बहुत ही टूटा फूटा जला हुआ बहुत पुराना घर है।
और उसके अंदर a hundred and one years old lady एक रहती है जो कि इन अ नर्सिंग होम। और इसके अंदर जो लेडी थी, कौन, जो कौनी थी, जो कि अब 101 साल की हो चुकी है, वो अब एक नर्सिंग होम में रहती है। तो वो गया उस नर्सिंग होम में और उसने क्या करा, उसने वो लेटर दिया कॉनी को, who is immensely overjoyed on reading the letter. और इतनी बुढ़ी लेडी है, वो ऑलमोस्ट अपने सेंसेस खो चुकी है, बस उसने जैसे ही वो लेटर समझा, पढ़ा, वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो गई। इतना ज़्यादा she misunderstands that the author to be her husband Jim and calls him. वो इतनी खुश हो गई कि उसने, उसे लगा कि जो लेटर लेके आया है वो उसका हस्बैंड ही है, वो उसको ऐसे इमेजिन करने लगी और उसने बोला कि ये मेरी ज़िंदगी का बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट है इस पूरी दुनिया में, है ना। तो बस अच्छी थी ना, इमोशनल सी अच्छी सी स्टोरी थी। तो बस इसी के साथ स्टोरी हम ख़त्म कर चुके हैं। बताओ जल्दी फटाफट कमेंट करके बता दो स्टोरी कैसी लगी, क्योंकि अब हम बढ़ रहे हैं जी Question Answers की तरफ। बहुत ही तेज़ी से Question Answers को भी कवर कर लेंगे। लेट्स गो, Question Answer पढ़ते हैं। चलो जी, हाँ जी, तो भैया क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर वन है कि how did the author find Jim's letter. Author को जिम का जो लेटर था वो कैसे मिला, and what did it contain, और उसमें क्या था। चलो भैया जी आंसर देखते, आंसर तो तुमको पता ही है, बस इंग्लिश में लिखना देख लो कैसे लिखना है। The author found Jim's letter in the small box, tin box put in the drawer of an old table. तो ऑथर को क्या मिला, जिम, जिम नाम के एक बंदे का लेटर मिला जो कि एक स्मॉल टिन बॉक्स में बंद था, जो कि एक ड्रॉर में रखा था एक बहुत ही पुरानी टेबल के। अब जिम के लेटर में एक लेटर में एड्रेस्ड था अपनी वाइफ के लिए, यानी कि वो जो लेटर था उसकी वाइफ के लिए था। He was a British soldier but he was glad to have celebrated Christmas together with the German soldiers. वो एक ब्रिटिश सोल्जर्स था, बट उसने लेटर में शेयर करा हुआ था कि वो कितना खुश था जर्मन सोल्जर्स के साथ क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए। He put it down in the letter and promised to come back home to on Christmas. उसने ये सब कुछ उस लेटर में लिख दिया था और ये भी प्रॉमिस किया था अपनी वाइफ को कि वो नेक्स्ट क्रिसमस पक्का घर आएगा। तो बस आ गया ना समझ में, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो, वरना अगर तुमको चाहिए रहेगी ना तो ये पीडीएफ मैं प्रोवाइड कर सकता हूँ, ओनली इफ यू वांट। अब तुम्हें पता है क्या करना है पीडीएफ लेने के लिए, क्लियर? चलो जी, question number two, Jim talks about an incident that had just happened at the front. What was it? अब जिम ने उस लेटर में एक इंसिडेंट के बारे में बताया है, अभी जो हमने चैप्टर में पढ़ा वो क्या था, तो चलो लिखते हैं। England and Germany were at war with each other. अब देखो मैं तुम्हें बताता हूँ बेस्ट तरीका, तुम चैप्टर मेरे साथ पढ़ो पूरा याद हो जाएगा। मेरे साथ पूरी समरी तुमने सुनी ना, मजा आया एकदम, सब कुछ समझ में आया, आई होप आ गया होगा, वेरी गुड। अब एक कॉपी लो, कॉपी लो, जो जो क्वेश्चन मैं बोल रहा हूँ इस क्वेश्चन को चाहे तो लिखो मत लिखो, क्वेश्चन समझ लो, बट आंसर जैसे जैसे मैं बोल रहा हूँ ना लिखते जाओ, बीच में पॉज कर दो, आंसर लिखो, क्योंकि एज सुन एज ये वीडियो खत्म करोगे ना तब तक तुम्हारी पूरा चैप्टर रेडी हो चुका होगा। इससे ज़्यादा और अच्छा क्या हो सकता है? क्या तुम बाद में पहले वीडियो देख रहे हो फिर Question Answers देखोगे? क्या यार, एक बार में पूरा तैयार करो, ठीक है? जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे वैसे लिखते जाओ, पॉज करो, लेके आओ कॉपी, अभी अभी बैठो, ले आए, वेरी गुड। चलो अब आगे बढ़ते हैं फटाफट, टाइम बिल्कुल नहीं है। England and Germany were at war with each other. England और जर्मनी आपस में वॉर में थे। The British soldiers were waiting to shoot the German soldiers. British soldier, German soldiers आपस में एक दूसरे को मारने के लिए बस तैयार बैठे थे। But on Christmas, but Christmas के दिन क्या हुआ, एक स्ट्रेंज डेवलपमेंट, एक स्ट्रेंज चीज़ हुई। क्या हुआ, जो जर्मन सोल्जर्स थे वो अपनी हाइडिंग प्लेसेस से बाहर आ गए और क्या बोले, हैप्पी क्रिसमस। किनको, ब्रिटिश सोल्जर्स को। वो किसी भी तरीके की गोली बारूद गन वन अपने साथ नहीं लाए थे और अपने साथ लाए थे वाइट फ्लैग, यानी कि पीस का symbol. The British soldiers led by Captain Jim Macpherson, अब जो उसका हस्बैंड था, कॉनी का हस्बैंड, मतलब जिसने वो लेटर लिखा था, उसका क्या नाम था, वो कैप्टन था, वो एक ऑफिसर था, Jim Macpherson, agreed to celebrate the festival together. वो फाइनली उसने एग्री कर दिया पीसफुली इसको सेलिब्रेट करने के लिए। क्लियर? चलो अब थर्ड क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन फटाफट देख लो क्योंकि फिर हम बहुत बहुत छोटा है। Who are Fritz and Tommy in the story? अब ये दो बंदों के बारे में बात करते हैं, कौन है ये दोनों? Fritz and Tommy are the names given to German and British soldiers respectively. ये क्वेश्चन ना मैंने जानबूझ के ऐड करा, you know जब आप समरी पढ़ते हो कुछ चीज़ें स्लिप हो जाती हैं, आप सब कुछ नहीं कवर कर सकते ना, इसीलिए मैंने Question Answers में ये पॉइंट कवर करा। एक क्वेश्चन आ सकता है कि फ्रिट्ज एंड टॉमी किन्हें कहा गया है, एक्चुअली ये ब्रिटिश और जर्मन सोल्जर्स को नाम दिए गए हैं। क्लियर? चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन है, describe in brief the author's meeting with Connie. Author की जो मीटिंग हुई कॉनी के साथ, उसकी वाइफ के साथ, जिम की वाइफ जो एक सौ एक साल की बुढ़िया थी, आइए उसके बारे में बात करते हैं। लिखना शुरू करो फटाफट, कॉपी निकाली, चलो हेडिंग डालो, answer 4। Connie and Mister Macpherson was 101 years old, इतने बूढ़े हो चुके थे। When the author took Jim's letter to her in a nursing home, mister नहीं एक्चुअली मिसेस है, कॉनी जो थी वो एक्चुअली कौन थी, मैकफर्सन की वाइफ, यानी कि मिसेस मैकफर्सन, तो वो 101 साल की हो चुकी थी। अब उसका जो लेटर था, जिम का लेटर, वो उसके पास जब लेके पहुंचा नर्सिंग होम में, she became very excited, वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो गई, उसकी आंखें चमक गईं। And she mistook the author for her husband. उसको एक सेकंड के लिए लगा कि ये जो आया है लेटर देने, उसका हस्बैंड ये जिम है, तो उसने उसको गाल पे किस किया। She said that she had been reading his letters every day but she wanted to hear his voice. वो बोली कि आज तक तुमने जितने लेटर भेजे हैं वो सब मैं पढ़ती आई थी, बट मैं तुम्हारी आवाज़ सुनना चाहती थी। She had made a Christmas cake also for him as he promise to come home. और उसने बताया कि उसने उसके लिए क्रिसमस केक भी बना के रखा है क्योंकि तो प्रॉमिस किया था कि वो अगली बार पक्का आएगा। She thought that he was back home. उसको लग रहा था कि उसका हस्बैंड वापस आ गया है। She called his presence at home as the best Christmas present for her in the world. और उसने क्या बोला, उसके हस्बैंड को आने को उसने क्या बोला कि ये वर्ल्ड का बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट है उसके लिए।
चलो जी, हम पहुंच चुके हैं लास्ट क्वेश्चन पे वीडियो के लास्ट सेक्शन में। तो what had happened to Mrs Mac Mrs Macpherson, describe her condition. आखिर हुआ क्या था, आइए जानते हैं। Mrs Macpherson lived alone after her husband. जैसे ही जो उसके हस्बैंड थे जिम मैकफरसन, वो चले गए थे आर्मी ज्वाइन करके, उसके बाद से जो मिसेस मैकफरसन थी वो अकेले ही रही थी, है ना। One day her house caught fire, और एक दिन उनके क्या हुआ, घर में आग लग गई, बट उनको फायरमैन ने बचा लिया। From then she had been in a nursing home for treatment. तब से ही वो एक नर्सिंग होम में रहती हैं अपने इलाज के लिए। She had grown extremely old and couldn't walk on herself. वो इतनी बूढ़ी हो गई हैं कि अब वो खुद चल भी नहीं सकती। And her life got confined to a wheelchair. और अब वो उनकी पूरी ज़िंदगी रुक गई है आके एक व्हील चेयर पे, है ना। तो बस इसी के साथ पहुंच चुके हैं एंड ऑफ स्लाइड, जो स्पेशली आपके लिए बनाई है मिनियंस वाला। Thank you and do subscribe to the channel, जो कि बहुत ज़रूरी है। अगर आपको चैनल को और बड़ा बनाना है, अच्छी अच्छी वीडियोस देखनी है, मौज मस्ती वाली वीडियोस देखनी है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ही करना है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक भी करना है, कमेंट तो करना ही करना है, बताना है ना भैया क्या करना है कैसे करना है, सब तुमको बताना है, इसीलिए कमेंट कर दो, सब्सक्राइब कर दो। ओके जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए।